ब्रज चौरासी कोस की परिक्रमा सात दिवसीय चल रही है। यात्रा के पंचम दिन जगह जगह दर्शन कर गुरुओं का मार्गदर्शन लेकर श्रद्धालुओं को जानकारियां दी गई। परम पूज्य पवन शरण जी महाराज के सानिध्य में तीर्थस्थल पर गुरुओं ने श्रद्धालुओं से कहा कि स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने नंद बाबा, यशोदा मैया एवं समस्त ब्रजवासियों को यह यात्रा कराई थी। चौरासी लाख योनियों से मुक्त होने के लिए ही ब्रज चौरासी कोस यात्रा की जाती है। दर्शन यात्रा, दान पुण्य आदि कराने का करोड़ों गुना फल होता है। जो चार धाम की यात्रा है, मोक्षधारी यात्रा है। जब भगवान श्री कृष्ण बड़े हुए तो नंद बाबा एवं यशोदा मैया ने अपने ब्रजवासियों के साथ चार धाम की यात्रा करने का विचार बनाया, जो भगवान श्री कृष्ण को पता लगते ही नंद बाबा एवं यशोदा मैया एवं ब्रजवासियों से कहा कि मैया, हम यहीं पर चारों धाम के देवी देवताओं को बुलाकर यहीं पर चार धाम की यात्रा कराने को कहते हैं। नंद बाबा भगवान की लीला को बचपन से ही जानते थे कि मेरा कान्हा चार धाम की यात्रा यहीं पर करा देगा। भगवान श्री कृष्ण योग माया द्वारा चार धाम के देवी देवताओं को बुलाकर ब्रजवासियों की चार धाम की यात्रा पूरी कराई। वेद पुराणों के अनुसार गुरुओं के सत्संग के अनुसार आज ब्रज चौरासी कोस की यात्रा करने का फल चार धाम की यात्रा के बराबर है, जिसमें मोक्ष आदि की प्राप्ति होती है। चौरासी कोस की यात्रा का आज पांचवा दिन है। केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, जमुनोत्री आदि ब्रज चौरासी कोस परिक्रमा में चार धाम की यात्रा। केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, जमुनोत्री आदि ब्रज चौरासी कोस परिक्रमा में चार धाम की यात्रा दर्शन कर पूज्य पवन शरण जी महाराज के साथ चल रहे हैं। वर्तमान में चल रही चौरासी कोस की यात्रा में शामिल राजस्थान, कोटा, बिहार, मध्य प्रदेश आदि राज्यों के सैकड़ों श्रद्धालु परम पूज्य पवन चरण केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, जमुनोत्री आदि ब्रज चौरासी कोस परिक्रमा में चार धाम की यात्रा दर्शन कर पूज्य पवन शरण जी महाराज के साथ चल रहे हैं। वर्तमान में चल रही चौरासी कोस की यात्रा में शामिल राजस्थान, कोटा, बिहार, मध्य प्रदेश आदि राज्यों के सैकड़ों श्रद्धालु परम पूज्य पवन शरण जी महाराज एवं लक्ष्मण शरण जी महाराज के मार्गदर्शन में यात्रा में सैकड़ों श्रद्धालुओं को वेद पुराणों के अनुसार श्री राधा कृष्ण की एवं आदि लीलाओं के बारे में महाराज जी ने बिंदुवार समझाते हुए तीर्थ स्थानों के दर्शन कराकर ब्रज चौरासी कोस परिक्रमा की जानकारियां देते आ रहे हैं। वहीं साईकालीन श्री ठाकुर जी की आरती पश्चात श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन किया जा रहा है। भगवताचार्य परम पूज्य आचार्य पंडित श्री मदन गोपाल जी वृंदावन धाम राष्ट्रीय प्रवक्ता द्वारा अपने मुखारबिंद से श्रद्धालुओं को भागवत कथा के माध्यम से रसपान करा रहे हैं। सागर से संजय तिवारी की रिपोर्ट।